हेलो एवरीवन, मैं अरविंद Genuine Classes में आपका स्वागत करता हूं। राजस्थान प्रदेश में एक और बड़ी भर्ती का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, पीटीआई ग्रेड थर्ड। तो इसमें एज लिमिट क्या रहने वाली है, कितने पदों पर यह भर्ती आउट हुई है, कब से कब तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे, क्वालिफिकेशन क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कंप्लीट डिटेल मैं आपको बताने वाला हूं। तो पैसेंस बनाकर वीडियो को एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं शारीरिक शिक्षा अध्यापक सीधी भर्ती 2022। काफी पहले इसका नोटिस जारी हुआ था, हमने दो तीन वीडियो पहले से बना रखी है किसकी भर्ती आउट होगी, भर्ती आउट होगी। तो फाइनली इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है कर्मचारी चयन बोर्ड ने जारी कर दिया है। जी हाँ, तो सबसे बड़ी खुशखबरी सभी विद्यार्थियों के लिए जो इंतजार कर रहे थे शारीरिक शिक्षक का, उनका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। तो मैं आपको बता देता हूं कितनी पोस्टों पर यह नोटिफिकेशन आउट हुआ है। तो यहां पर टोटल जो पद हैं वो है 5546। जी हाँ, 5546 पदों पर भर्ती आई है, जिसमें नॉन टीएसपी के हैं 4899 और टीएसपी के हैं 647। इसके अलावा अब फॉर्म डेट की बात करें कि फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे, तो 23 जून से इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे और 22 जुलाई तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। फॉर्म की अगर हम फीस की बात करें, जनरल जो जनरली जो फीस होती है राजस्थान प्रदेश के अंदर सभी कॉम्पिटिशन एग्जाम की, जैसे अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, ईडब्ल्यूएस से हैं तो साढ़े चार सौ रुपये आपको देने होंगे। इसके अलावा अगर आप ओबीसी से हैं तो साढ़े तीन सौ रुपये आपके लगेंगे। अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से हैं तो ढाई सौ रुपये आपकी फॉर्म फीस रहेगी। तो ये तो है आपकी फॉर्म फीस और 22 जुलाई अंतिम डेट है। अब क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं कि यहाँ पर जो शारीरिक शिक्षक है ग्रेड थर्ड, इसकी क्वालिफिकेशन क्या होगी। तो यहाँ पर तीन डिग्री यहाँ पर दे रखी है एक तरह से, बीपीएड जो एक बैचलर डिग्री है, डीपीएड जो एक डिप्लोमा है और सीपीएड जो एक सर्टिफिकेट कोर्स है। तो अगर किसी विद्यार्थी ने बीपीएड कोर्स कर रखा है यानी बैचलर डिग्री कर रखी है इसके अंदर शारीरिक शिक्षक के अंदर, इसके अलावा जो है आपने सीपीएड कर रखा है, सर्टिफिकेट कोर्स कर रखा है या डिप्लोमा कोर्स भी किसी ने कर रखा है, तो तीनों ही प्रकार के जो विद्यार्थी हैं इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वापस से बता देता हूं, ये तीन कोर्स इनमें से एक भी आपने कर रखा है, किसी ने अगर बीपीएड कर रखा है, डीपीएड कर रखा है, सीपीएड कर रखा है, तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो क्वालिफिकेशन के बाद में अगर हम एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम 18 है और मैक्सिमम 40 है। अगर आपने 18 वर्ष कंप्लीट कर रखी है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपकी जो 18 वर्ष है वो 1 जनवरी 2023 तक कंप्लीट होनी चाहिए। और जो आरक्षित वर्ग है उनको छूट भी रहेगी, जैसे एससी एसटी कैटेगरी को 5 साल की छूट है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप जॉब की तलाश में हैं, काफी सारे विद्यार्थी होते हैं जो कॉलेज में पढ़ रहे होते हैं, उनको साइड जॉब करना होता है या उनका इंटरेस्ट गवर्नमेंट जॉब में नहीं होता, प्राइवेट जॉब में होता है, लेकिन उनको मिलती नहीं है क्योंकि वो बारहवीं पास करके आ रहे हैं या मतलब उनके पास डिग्री नहीं है, रेज्यूम नहीं है, इसके अलावा एक्सपीरियंस नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है यार। अगर आपको काम आता है तो आपको डिग्री, एक्सपीरियंस, रिज्यूम की आवश्यकता नहीं है, इनके बिना ही आपको जॉब मिलनी चाहिए क्योंकि आपके पास स्किल है। तो Relevel बाय अनअकैडमी लेकर आया है स्किल डेवलपमेंट टेस्ट, जिसको आप देकर इंडिया की टॉप कंपनीज में, मल्टीनेशनल कंपनीज में जॉब लग सकते हैं। 18 डोमेन उसके अंदर है, अलग अलग डोमेन आप सेलेक्ट करके टेस्ट दे सकते हैं और जॉब प्राप्त कर सकते हैं। काफी सारे कैंडिडेट्स ने वहां पर जॉब प्राप्त की है अलग अलग डोमेन के अंदर। ऐसे ही एक कैंडिडेट हैं, उनका नाम है रोहित नलहानी की इन्होंने स्किल टेस्ट दिया था Relevel का और उसके बाद में इनको जॉब मिल गई थी। इनकी स्टार्टिंग की अगर हम बात करें तो इनके पास में कोई जॉब नहीं थी और ये जॉब ढूंढ रहे थे क्योंकि इनके पास में ना तो रेज्यूम था, ना एक्सपीरियंस था, ना डिग्री थी और नहीं होने की वजह से काफ़ी सारी कंपनियों ने इनको निकाल दिया और जॉब नहीं दी। काफ़ी ये परेशान हो गए, लेकिन इनका मन था कि इनको जॉब मिले क्योंकि ये अपना खुद का घर का बिजनेस कर रहे थे, बिजनेस में रुचि थी, प्रोडक्ट मैनेज कर रहे थे और उस रुचि होने के बावजूद जो है इनको जॉब नहीं मिल पा रही थी। तो इन्होंने उसके बाद में क्या किया, मात्र सत्रह साल की उम्र में इन्होंने अनअकैडमी Relevel का टेस्ट दिया, स्किल टेस्ट दिया बिजनेस डेवलपमेंट का, और टेस्ट देने के बाद में इनको लोमोस एंटरप्राइज कंपनी के अंदर बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर इनको शानदार जॉब मिल गई। तो ऐसी स्टोरीज बहुत सारी हैं, काफी सारे कैंडिडेट है जिन्होंने स्किल टेस्ट दिया, जिनके होर्डिंग्स पूरे ऑल ओवर इंडिया में लगे हुए हैं, आप लोग भी देख सकते हैं, प्रेरित हो सकते हैं। और इनकी अगर हम बात करें तो अनअकैडमी Relevel अभी तक बयालीस करोड़ की जॉब दे चुका है और हर मंथली जॉब यहां पर दी जा रही है। और अब आप Relevel सेलेक्ट करके बेस्ट कंपनीज में जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ एक्साइटिंग प्राइस भी जीत सकते हैं। बस अपना टेस्ट स्लॉट पंद्रह से उन्नीस जून के बीच में बुक करें और बुक करने के बाद टेस्ट को अटेम्प्ट करें। इवेंट में डेली टॉपर्स को मिलते हैं तीस हजार तक के Amazon vouchers and event toppers को Apple MacBook, iPhone thirteen, Apple Watch और गूगल मिनी दिए जाते हैं। तो Relevel का ये स्किल टेस्ट बिल्कुल फ्री है, कोई भी कैंडिडेट इसको अटेम्प्ट कर सकता है और कई बार कर सकता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करें, स्लॉट करें और बुक करने के बाद अपना टेस्ट दें और अपनी जॉब पक्की करें। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो वही आपका पहले रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद में आगे की प्रक्रिया रहेगी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो रिटन पेपर की अगर हम बात करें, दो पेपर आपके होंगे, एक आपका जनरल पेपर होगा, एक आपका सब्जेक्टिव पेपर होगा। जनरल पेपर की बात करें तो उसमें आपकी राजस्थान की GK, complete GK, geography, history, art and culture वो सब आएगा। इसके अलावा इंडियन जीके आएगी आपके, geography, history, art and culture, और इसके अलावा जो है करंट अफेयर्स भी आएगी और जो है आपकी शिक्षा मनोविज्ञान भी यहाँ पर आएगी। तो ये पहला जो आपका पेपर है दो सौ नंबर का पहला पेपर रहेगा, दो घंटे का रहेगा। वहीं दूसरा पेपर जो आपका है वो सब्जेक्टिव है, जिसमें सब्जेक्ट आपसे पूछी जाएगी, सब्जेक्ट से संबंधित क्वेश्चन जो है आपसे पूछे जाएंगे और इसका सिलेबस आएगा तो डिटेल में आप इसके लिए हम वीडियो बना देंगे, आप लोग कमेंट कर देना। तो सिलेबस को लेकर और बुक्स को लेकर अलग से एक सेपरेट वीडियो बना देंगे। अब बात कर लेते हैं सैलरी कितनी मिलेगी। तो सैलरी इसमें पे मैट्रिक्स लेवल टेन की यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है, तो काफ़ी अच्छी सैलरी रहेगी क्योंकि एजुकेशन डिपार्टमेंट में राजस्थान के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पर नॉर्मल टीचर के अंदर भी हम देखें first grade, second grade, third grade, तो सैलरी अच्छी रहती है। तो दो पेपर यहाँ पर रिटर्न पेपर में होने वाले हैं, दो पेपर जो पास कर लेंगे उसके बाद में यहाँ पर जो है आपका डीवी होता है डायरेक्ट, ज़्यादा इसमें वो नहीं है कि भाई कोई इंटरव्यू है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं, उसके बाद में फाइनल आपका सिलेक्शन हो जाता है। अब इसकी जो एग्जाम डेट थी वो तो पहले ही आपको पता थी, क्योंकि कर्मचारी चयन बोर्ड का जो नोटिस आउट हुआ था, कैलेंडर आउट हुआ था, उसमें इसकी डेट दे रखी थी कि पीटीआई ग्रेड थर्ड की जो एग्जाम होगी वो पच्चीस सितंबर को होगी। जी हाँ, पच्चीस सितंबर को इसकी एग्जाम होगी। तो टारगेट आपके सामने है पच्चीस सितंबर, ज़्यादा समय भी नहीं है, तो अभी से तैयारियों में लग जाओ। और तैयारी को लेकर, बुक्स को लेकर, प्रिपरेशन को लेकर अलग से एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, जैसे इसका सिलेबस आएगा डिटेल में उसको लेकर, ठीक है। तो इस प्रकार की और इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।